ही निमस्कार मेरा नाम है निखिल आज कंपेर करने वाले है डायमेंड सिटी 800 को स्नाप ड्रेगन के 730G से यहाँ पर देखेंगे कौन साथ बेटर चिपसेट है जिसकी वएसे आपको जो बैटरी एफिशेंसी है बेटर मिलने वाली है यहाँ थोड़ा बहुत जो थर्मल कंट्रोल है वो भी थोड़ा आपको जो बैटर मिलेगा यहां तक बात करते हैं यहां पर रायम की तो डायमेंड सिटी 800 में आपको डियोल चैनल 8G वी तक जाने वाला एल्पी डीडियार फोरेस्क्राइम मिलता है जो की 2133 मेगाहट्स के क्लॉक्ट है आपको सेम डियोल चैनल 8G वी तक जाने वाला एल्पी डीडियार फोरेस्क्राइम मिलता है बट यह जो क्लॉक्स्पीड है वो है 1866 मेगाहट्स की तो यहां पर रायम की मामले में डायमेंड सिटी 800 आपको बेटर रायम उफर कर रहा है जहां तक बत करते हैं आपर स्ट्रो 2 क्लस्टर में आपको चार कोर मिल जाता हैं Νेयो के जहां पर मिल आपको चार कोर मिलते हैं को आपको बेस्त की सिटी वाले clock dead 1.8 GHz तो निकली यहाँ पर आपका जो Dimensity 800 है यहाँ पर आपको चार कोर्स मिल रहा है जो की ज्यादा high performance वाले है यहाँ पर clocks पर थोड़ी से कम हो सकती है बड़ यहाँ पर चार कोर्स high performance वाले है इसकी वए से वो आपको लगबग थोड़ा सा better performance दे देगा CPU के मामले म और यहाँ पर अगर बात करते हैं आपके GPU की तो अफकोस आपके Dimensity 800 का GPU बेटर है यहाँ पर अगर बात करते हैं आपके Centurion Mark की तो अफकोस यहाँ पर अब तक Dimensity 800 को जो है लिस्टिंग नहीं किया गया है बट मेरे उपिनियन से मेरे नॉलिज के इसाब से यहाँ पर यह Centur स्कोर कर लिता है Centurion Mark 97 का तो अफकोस यहाँ पर GPU के मार्क में थोड़ा सा फरक है एक में आपको 97 का स्कोर मिलता है दूसरे में आपको 100 का स्कोर मिल सकता है मेरे ओपिनियन से यहाँ तक बात करते हैं आपको AI एंजिन की तो Dimensity 800 में आपको मिल जाता है APU 3.0 यह चार कोर वा तो आपकोस आपके Dimensity 800 आपको बेटर AI एंजिन आफ़र कर रहा है वैसे में भी यहाँ पर Mediatek के जो APU होते हैं वो लग बग बहुत ही ज़्यादा capable होते है यह तक बात करते हैं आपर ISP की तो आपके Dimensity 800 में आपको 64 MP का सिंगल कैमरा एंड डियोल कैमरा यहाँ पर 32 प्लस 16 MP का मिल जाता है और अपके Snapdragon 780G में आपको सिंगल कैमरा 192 MP का मिल जाता है यहाँ आपको मिलता है 350 ISP जो की like 14 bit के Dior ISP पर यहाँ पर बेज़ है आते हैं जहां तक बत करते हैं यहाँ पर डिस्पलेगी तो यहाँ पर आपके Dimensity 800 में आपको Full HD Plus तक का डिस्पले का सपोर्ट मिल जाता है जो की 90 Hz का हो सकता है और अधर हैंड आपके Snapdragon 730G में आपको Full HD Plus तक का डिस्पले मलता है जो की 90 से लेके 120 Hz तक जा सकता है यहाँ पर आपको Quad HD Plus तक का डिस्पले का सपोर्ट मिल जाता है वीडियो रिकोर्डिंग के मामले में आपका Dimensity 800 यहाँ पर 4K HD के quality में 30 fps पर रिकोर्ड कर सकता है और अधर है आपका Snapdragon 730 GB यहाँ पर सेम 4K HD के quality में 30 fps पर रिकोर्ड कर सकता है वीडियो प्लेबैक में आप दोनों के तुनों चिपसेटी 4K HD के quality की वीडियो को प्लेबैक कर सकते हैं बात अगर करते हैं आपका आपका Dimensity 800 यहाँ पर आपके 5G modem के साथ में आता है जहाँ आपको Downloading Speed 3.5 Gbps की and Uploading Speed आपको 1.25 Gbps की मिल जाती है और अपके Snapdragon 730G में आपको Downloading Speed मिलती है 800 Mbps की and Uploading Speed आपको मिल जाती है 150 Mbps की अभीकर बात करते हैं यहाँ पजी की तो यहाँ पजी का जितने Specs है यहाँ जितने भी Performance है मेरे खुद के Expectation की साब से है यहाँ पर कोई Testing नहीं है विकोज यहाँ पर जो Dimensity 800 है अभी तक मार्केट में लांच नहीं हुआ है कोभी फोन के साथ में तो गर बात करते हैं यहाँ पर आपके Dimensity 800 ही तो यहाँ पर आपको Smooth Plus Ultra तक की Setting तो normally मिल जाएगी and यहाँ पर Smooth Plus Ultra तक की Setting मेरे आपको 40-37 fps का एवरेज देवने को मिलेगा and GFX यूज यूज करने के बाद यहाँ पर आप जो Smooth Plus Extreme तक मुझे लगता है कि यहाँ पर गेमिंग करने के बाद लगबग यह जो चिपसेट है लगबग 43 डिग्री सेटिस तक और अधर आपके Snapdragon 730G में जो टेस्ट करने के बाद हमको जो रिसल्ट मिले है वो है कि यहाँ पर यह Smooth Plus Ultra तक की सेटिंग में चल जाता है 35 से लेके 40 का आपको जो लगबग एवरेज मिलता है FPS का Frame drops होते हैं कभी-कभी बट ज्यादा भी नहीं होते है आप गेम को आराम से खेल सकते हो यहाँ पार आपको 55 से लेके 45 का एवरेज मिलता है FPS का और नॉर्मरली आपको यहाँ पर हाय ग्राफिक HD प्लस हाय तक का मिल जाता है 30 मिनिट से गेमिंग के बाद जो चिपसट लगबग 40 से लेके 40 की शाज़िस तक हीट कर जाता है जातक बात करते हैं आप बैटरी के तो मेरे नॉलिज से मुझे से लगता है कि Dimensity 800 यहाँ पर लगबग 450 मह की बैटरी यूज कर जाएका 30 मिनिट से गेमिंग में जातक बत करते हैं आप एंटरी की तो आपको एंटरी भी यहाँ पर अब तक मिला नहीं है Dimensity 800 का यह मेरे खुद का ओपीनिन है तो मेरे ओपीनिन थी यहाँ पर मुझे लगता है कि यह 3,20,000 के आसपा स्कोर कर लेगा और अधि और अधिन स्नैपड्रेगन 730 यहाँ पर स्क स्कूर कर लेगा 600 and multi core में score कर लेगा 2000 तक on the other hand snapdragon 730 यहाँ पर single core में score कर लेता है 542 and multi core में score कर लेता है 1730 तो अगर बात करते हैं आप conclusion की तो of course यहाँ पर डामेंसरी 800 जो है बेटर निकल के आता है और जब भी यहाँ पा स्कोर्स मेरे हाथ में एकदम ही बेस्ड होके फैक्ट के बेसिस पे आ जाएंगे मैं जरूर से नीचे कमेंट में डाल दूँगा आप जरूर से चेक आउट कर लिजे नीचे कमेंट को हो सकता है कि मैंने अपडेट कर दिया हूँ अभी तक तो आए होप सापको वीडियो पसंद आए होगी तो ऐसी वीडियो बनाते रहता हो तो ऐसी वीडियो का जो है नोटिविकेशन पाने के लिए बेले नको दबा दिजिए अब तिल दिन इस निक सिंग आप